प्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशक करता हूँ आप सब ठीक होंगे मैं मरी स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपका अपने यूटूब चैनल एक्जाम जैस्ट में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI का जो आपका पैट हुआ था यानि के फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट वह अगर आपका पास हो गया है तो अब आपको क्या करना है और जिनका भी डिवी पेस्थी हो रहा है उनका जो पैट के अड्मिट कार्ड है वो कब तक आ जाएंगे और फ़र्स्ट फेस्ट के आपके कुछ केंडिडेट का पीटी नहीं हुआ है तो उनका कब तक है इस वीडियो में सभी चीजों पर बात करने वाले हैं और आपकी फाइनल लिस्ट जो है कब तक आ जाएगी हम इस पर भी बात करेंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल को न्यू करेंने हैं फस्ट फेस के जिन केंडीडेट का अलीगड़ है अर्वे में पीटी होना था उनका जो है बारिस की वज़ए से नो तारीक माई को शिफ्ट कर दिया गया था क्योंकि पाच तारीक में उन कंडीडेट का फीजिगल होना था तो वहां पर बारिस हो गई थी इस व कुछे वाला उसको कैंसल कर दिया था या फेज के बारे में उसमें जानकारी नहीं है साम वाले फेज में भी हो सकता है आपका मुझे फेज की जानकारी नहीं है मतलब पांच तारिक में किनका भी अलीगड़ की तरफ था हम नोटिस के अंदर रही डारेक्ट देख लेते हैं क्या नोटिस के अंदर लिखा हुआ है सिक्लियर हो जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं कि शारिक शफल तब अलीगड़ अलीगड़ के अंदर जो भी 45 भी वहाहिनी में पी आश्य में आपका था उस पांच पांच दो ज़ बजे के बीच में यह इनों ने बता दिया है तो इस नोटिस के अंदर सिरफ अलीगड़ वाले जो कैंडिडेट थे चनपत जिनका अलीगड़ था उनके लिए ही है यह नोटिस बाकी और किसी कैंडिडेट के लिए नोटिस नहीं है हम चलते हैं वापिस ओफिशल है कि क्या फीजिकल डीवी पीस्टी होते होते ही फीजिकल का आपका एड्मिट काड़ आ सकता है या फिर सबकी अठारा मई के बाद ही पीटी का जित्ति जलत आएगा यह बहुत कैंडिडेटों के मन में सवाथ बना हुआ है तो इस पर मैं किलियर कर देता हूं देखिए ऐ इसा कुछ भी निश्चित नहीं है कि अठारा तरीक के बाद ही आपका एड्मिट काड़ आएगा पीटी का उससे पहले भी आ सकता है अगर जिन का जिन केंडिडेट का पीटी सोरी डीवी पीस्टी हो चुका है लेकिन साथ परसेंट चांस है कि आपका जो है डीवी अधिके से इस भरती में भरती वोड तेजी दिखा रहे हैं तो कुछ भी हो सकता है कि यहां आपका डीवी पीस्टी आदे बच्चों का समाप्त हो जाए और उन आदे बच्चों का पीटी का एड्मिट काड़ भी आ जाए तो आप अपनी दोड़ को तैयार रखिए किसी भ क्वालिफाइग कर लिया है TONER कर लिया है वह क्या करें अब पीटी क्वालिफाइग केंड़िएटों को कुछ नहीं करना है बस उनको वेight करना होगा जो फाइनलल लिष्ट आएगी उसके अंदर नाम है यह नहीं है क्योंकि final list के अधार पर ही medical के लिए short listed किये जाएंगे candidate और वहीं पर आपका फिर एक दो तिन पहले या बाद में आपका dvpst होगा दुबारा से और उसके बाद अगर आप दोनों चीजों को पास कर लेते हैं तो फिर आपको training के लिए बुलाया जाएगा वह उससे एक डिड़ महीने बाद जब यह सारा काम हो जाएगा उसके बाद आपको एक डिड़ महीने बाद training दे दे देंगे या फिर उससे भी जादा time लग सकता है स्राम को भगाया जा रहा है तो बहुत कम candidate जो है वह फेल हो रहे हैं तो second list जो है अब जारी होना बहुत ही मुश्किल है तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीजे क्लियर कर दी है और final cut-off हो सकता है थोड़ी सी ज्यादा रहे या फिर यह भी हो सकता है कि इसी पर आपकी final cut-off लगा दी जाए एक नमबर इंक्रिस करके या दो नमबर इंक्रिस करके तो ऐसा भी नहीं है कि 20 नमबर पढ़ जा होती अंतर होगा जो अवाली list है क्योंकि जो अवाली list लगी है वो भी कोई ज्यादा कम marks पर नहीं लगी कि final list जो है वह 400 में सा 400 चल जाएगी तो आप इसके लिए निश्चिंत रहें अगर आपके नमबर ज्यादा है तो आपका selection जो है definitely हो जाएगा इस वीडियो में पस इ